अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे bhindi masala। तो ये बहुत ही मज़े की भिंडी बनेगी। तो इसकी तरतीब बहुत ही आसान है और झटपट तैयार होने वाली है। ये देखें, पैन में मैंने दो से तीन चम्मच के करीब ऑयल लिया है। ऑयल हमारा गर्म हो गया है और भिंडियों को मैंने धो के साफ़ कर लिया है, पीसीस में काट लिया है इस तरीके से। और एक पाव भिंडी ली है मैंने। इन भिंडियों को हम इसमें तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए मैं हल्के फ्लेम पे फ्राई करूँगी। और इतना फ्राई करना है इसको कि इसका कलर अच्छे से चेंज हो जाए और जो इसमें लेस होती है वो मुकम्मल तौर पे निकल जाए। तो इसको हम इसी तरह मुसलसल चलाते हुए इसको हम इसको फ्राई करेंगे। और ये देखें, ऑयल भी हमारे भिंडियों में जब्ज़ हो जाएगा। ये देख लें आप, ये हमारी भिंडियाँ फ्राई हो गई हैं। इसे हम अलग से निकाल लेंगे। और दूसरे पैन में मैंने तकरीबन क्वार्टर कप के करीब मैंने ऑयल लिया है, कप का चौथा हिस्सा। और इसमें आधा टीस्पून मैंने ज़ीरा डाल लिया है और ज़ीरा हमारा कड़कड़ा रहा है, देख लें। और इसमें हम ये हरी मिर्चें हैं, हरी मिर्चें मैंने चार अदद ली हैं, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये मैंने बारीक काट के इसमें डाल दी हैं। और ये लहसुन लिया है मैंने, इसको फ़ाइन चॉप किया है, तीन से चार जवे लिए हैं मैंने इसको। और इनको पहले हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे एक से दो मिनट के करीब। तो इसमें जायका हमारी भिंडियों में बहुत ज़बरदस्त आएगा। अच्छा जी, इसके बाद हम एक प्याज लिए है मैंने, इसको फ्राई करेंगे हम इसको। और इसको हम बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, हल्की इस तरीके से फ्राई करेंगे कि इसका कलर चेंज हो जाए और ये प्याज हमारी नरम हो जाए। क्योंकि अगर हमने इसको ज़्यादा ब्राउन कर लिया तो भिंडियों में कड़वाहट आएगी और भिंडियों का कलर भी चेंज हो जाएगा। अब इसके अंदर हम ये टमाटर डाल देंगे एक छोटा। तो इसका मैंने जो स्किन है ये तमाम उतार ली थी और बीज भी इसके रिमूव कर दिए थे मैंने। और ये टमाटर हम इसमें डाल लेंगे और इसको बहुत अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे। मसाले जात जो लिए हैं मैंने वो नमक लिया है, नमक आप अपने हिसाब से लीजिएगा। और धनिया पाउडर मैंने लिया है वन टीस्पून और वन टेबल स्पून मैंने कुटी हुई लाल मिर्चें ली हैं। हल्दी मैंने वन टीस्पून ली है। और इसको हम बहुत अच्छी की तरीके से फ्राई कर लेंगे ताकि मसाला हमारा भुन जाए और जो ये टमाटर हमारे खड़े खड़े से नज़र आ रहे हैं ये इनका मसाला बन जाए। और ये देखें, ये मसाला हमारा तैयार हो गया है। अब इसमें हम ये भिंडी डाल लेंगे और इसको हम तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए हल्के फ्लेम पे रखेंगे और साथ ही ये तीन टेबल स्पून मैं इसमें दही डाल रही हूँ। ये देखें, ये मैंने डाल दिया और इसको मिक्स कर दिया और इसे हम ढक के कवर करके रखेंगे। तकरीबन दस मिनट के लिए मैं इसको कवर करके रखूँगी, ये देख लें। और आप देख लें, बहुत अच्छा सा प्यारा सा इस पर कलर आ गया है। और भिंडियाँ भी हमारी खड़ी खड़ी सी हैं, ऐसे नहीं है कि टूट गई हैं या बिल्कुल घुल गई हैं। अब इसको मैं कवर कर दूँगी। तकरीबन दस मिनट दस मिनट के बाद आपको मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, देख लें, ऑयल अलग हो गया है बिल्कुल और भिंडी में किलप की कलर भी बहुत शानदार आया है और बिल्कुल साबुत भिंडियाँ हैं, जबकि कटी हुई भिंडियाँ थी। ये नहीं है कि मैंने कोई साबुत भिंडियाँ बना के आपको दिखाई हैं। तो इसे मैं डिश आउट करती हूँ। आप इस भिंडियों को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखें, पहले हमारी भिंडियाँ इस तरीके से थी और अब आपके सामने ये कितना प्यारा कलर आ गया है, इतनी प्यारी ये तैयार हुई है, मज़ेदार सी। तो आप इस प्यारी सी, टेस्टी सी वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।